नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस समय प्रत्वी पर एक बहुत बड़े उलकापेंड का खत्रा मनरा रहा है दरसल एश्ट्रोइड को ही उलकापेंड केते हैं आज से साड़े छे करोड साल पहले किसी इजिप्टा नाम के उलकापेंड का प्रत्वी से टकराव होने के कारण प् प्रत्वी से टक्रा सकता है क्या या उलकापेंड प्रत्वी को नश्ट भी कर सकता है अगर या उलकापेंड प्रत्वी से टक्राएगा तो क्या प्रत्वी से जीवन भी नश्ट हो सकता है इस वीडियो के जरिये हम आपको इन सब सवालों के जवाब बताएंगे आज की इस व शुरू करते हैं दरसल दोस्तों एक बहुत बड़ा उल्कापिंड प्रत्वी की तरफ आ रहा है यह उल्कापिंड 28,800 किलोमेटर प्रती गंडे की रफ्तार से प्रत्वी की तरफ बढ़ रहा है इसकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप इसे सामानने रूप से नहीं देख सकते ह हम जितनी देर में पल के जब काते हैं उतने समय में तो यह उल्कापिंड 8 किलोमेटर का सफरते कर लेता है अगर यह उल्कापिंड प्रत्वी से टकराता है तो प्रत्वी के लगबग हर हिस्से में बड़े बड़े धमाके होंगे उल्कापिंड के टुकडे सहरों में गिरन नैस कर देगा हर तरफ सिर्फ तबाही नजर आईगी और अंत में प्रत्वी पर सिर्फ आग का लावा ही बचेगा जिससे प्रत्वी एक आग का गोला बन जाएगी दोस्तों ये तो हमने सिर्फ कल्पनाय जताई थी कि अगर कोई उलकापेंड प्रत्वी से टकराता है तो क्य क्या हो सकता है लेकिन दोस्तों प्रत्वी की तरफ आ रहा 220 मिटर चोड़ा ये उलकापेंड प्रत्वी से नहीं टकराएगा बलकि ये उलकापेंड तो प्रत्वी से 28 लाग किलोमेटर की दूरी से निकल जाएगा जी हाँ दोस्तों वेग्यानिकों ने ये जानकारी दी है क कि प्रत्वी की तरफ आ रहे इस उल्कापिंड से हमारे प्रत्वी को कोई खत्रा नहीं है इसलिए दोस्तों डरने की बात नहीं है क्योंकि ये उल्कापिंड हमारे प्रत्वी से नहीं टकराएगा